ये देखिए, हमने यहाँ पे बनाया है बिल्कुल मार्केट जैसा golgappa. कितना क्रिस्पी है, आपको तोड़ के दिखाता हूँ, साउंड सुन के तो पता चल ही जाएगा। यहाँ पे हमने गोलगप्पे के सीक्रेट इंग्रेडिएंट शेयर किए हैं। अगर आपके घर में इमली नहीं हो तो आप इमली जैसा फ्लेवर कैसे इस गोलगप्पे के साथ ले सकते हैं, वो भी मैंने इस वीडियो में आपको दिखाया है और बहुत ही कम सामान में मैंने गोलगप्पे बनाकर तैयार किए हैं। तो देर किस बात की, चलिए recipe को शुरू करते हैं। golgappa बनाने के लिए हम यहाँ पे आटे का डो तैयार करेंगे। तो उसके लिए लगभग 1 कप के आसपास सूजी डालेंगे। उसके साथ साथ हम यहाँ पे डालेंगे 2 बड़ी चम्मच चावल का आटा, जिससे golgappa जो होता है वो काफ़ी क्रिस्पी बन जाता है। तो इसे भी हम डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे नमक डालेंगे आधा चम्मच। उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे रिफाइंड ऑयल। तो 2 चम्मच हमने यहाँ पे गर्म करके रिफाइंड ऑयल इसमें डाल दिया है ताकि golgappa जो है खस्ता बने। तो चलिए इसे एक चम्मच की मदद से पहले हम मिला देते हैं। मिलाने के बाद यहाँ पे जो हम हाथों की मदद से इसे हल्का हल्का पानी डाल के जो है पहले डो तैयार करेंगे। हमें यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, गोलगप्पे का जो डो हम तैयार करेंगे उसे सख्त रखना है, तभी गोलगप्पे जो है वो फूलेंगे। अगर हम सख्त नहीं रखेंगे तो गोलगप्पे जो होंगे वो मुलायम हो जाएंगे और पिचक जाएंगे। बहुत लोगों का golgappa होता है ना, इसी कारण से ख़राब हो जाता है उनका डो अगर मुलायम होता है तो। तो ये देखिए हमारी जो गोलगप्पे की डो है वो फाइनली तैयार हो गई है। तो इसे रेस्ट करने के लिए अब हमें रखना है आधे घंटे। तो चलिए इसे ढक के जो है हम रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। जब तक हमारा डो रेस्ट करता है तब तक बाकी के काम निपटा लेते हैं। तो आलू का चोखा बनाते हैं। 2 उबले हुए आलू हमने लिया है। उसके साथ साथ यहाँ पे हमने नमक और हल्दी के साथ मटर को भी उबाल के इसमें डाल दिया है। उसके बाद आधा चम्मच हम यहाँ पे डाल देते हैं chat masala, आधा चम्मच Lal mirch powder डाल देते हैं। उसके बाद यहाँ पे Kala namak डाल देते हैं और प्याज डाल देते हैं। और इनके साथ साथ जो है हम स्वाद के लिए Dhaniya patta भी इसमें डाल देते हैं। तो चलिए इसको भी हम डाल देते हैं धनिया पत्ते को। उसके बाद यहाँ पे जो है आलू को मैश करके जो है हम इससे चोखा तैयार कर लेंगे।
गोलगप्पे के चोखे बनाने के लिए दो चीज़ का लीड रोल होता है, पहला तो उबला हुआ मटर और दूसरा chat masala. अगर ये दोनों गोलगप्पे के चोखे में प्रेजेंट है तो बहुत ही टेस्टी चोखा बनेगा। तो हमारी चोखा भी बनके तैयार हो गई।
अब हम यहाँ पे बनाएंगे गोलगप्पे के लिए सीक्रेट पानी। तो उसके लिए हमने adrak, Dhaniya patta और hari mirch का पेस्ट तैयार कर लिया है। इसमें डालेंगे एक कटोरे के आसपास हल्का गर्म पानी। पानी ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए। उसमें हम डालेंगे आधा चम्मच Lal mirch powder. उसके बाद यहाँ पे डालेंगे आधा चम्मच chat masala.
उसके बाद भुना हुआ जीरा, saunf और काले मिर्च का पाउडर। तो यहाँ पे हमने लगभग 1 चम्मच इसमें डाल दिया है। अब सबसे जो सीक्रेट तरीका है जो इमली का फ्लेवर देगा वो है jaljira powder. जी हाँ बिल्कुल, jaljira powder आपको जो है इमली वाला टेस्ट दे देगा। तो यहाँ पे जो है हम 1 चम्मच के आसपास jaljira powder इसमें डाल देते हैं। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो है इसमें jaljira powder का जो है क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। जितना ज़्यादा आपको खट्टा चाहिए उतना ज़्यादा जो है आप इसमें jaljira powder डाल सकते हैं, आपको यहाँ पे जो है इमली वाली जो है फ्लेवर ज़रूर मिलेगी। तो इस तरीके से जो है हमने यहाँ पे गोलगप्पे के लिए वो पानी तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे जो है हमारा डो लगभग सेट हो गया है। चलिए हम इसको चेक करके आपको देखते हैं। पहले से तो डो जो है काफ़ी हद तक फैल गया है और मुलायम भी हो गया है। वैसे यहाँ पे जो है डो हमने सख्त तैयार किया था, लेकिन सेट होने के बाद जो होता है वो हल्का सा मुलायम हो जाता है। तो चलिए यहाँ पे जो है हम इसकी छोटी-छोटी सी लोई जो है तोड़ लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे ये लोई हमने तोड़ा, इसको हम रोल करते हैं और इस रोल में से जो है हम छोटी-छोटी लोई जो है इसमें तोड़ के अलग-अलग हम कर लेते हैं।
अब हमें यहाँ पे गोलगप्पे के लिए कचौरियाँ तैयार करनी है। तो इस लोई को जो है हम हाथों की मदद से हल्का हल्का रोल कर लेते हैं और इस सरफेस पे जो है आटा सूखा लगा होना ज़रूरी है ताकि वो चिपके नहीं, वैसे चिपकता तो नहीं है। चलिए हम यहाँ पे जो है बेलन की मदद से इसे बेल लेते हैं, ज़्यादा बड़ा शेप नहीं करना है। और हाँ, ध्यान रहे गोलगप्पे का जो कचौरी होता है ना वो पतला होता है, अगर पतला नहीं होगा तो वो अच्छे तरीके से फूलेगा नहीं। तो कुछ इस शेप का हमने पहले तैयार कर लिया। अब दूसरा जो है आप देख लीजिए स्क्रीन पे हमने कैसे तैयार किया है। इस तरीके से जो है आप बाकी के लोई को भी रोल करके कचौरियाँ तैयार कर सकते हैं। अब आपसे जो है परफेक्ट कचौरियाँ नहीं बन रही है तो उसका क्या सॉल्यूशन है, तो मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए आप करेंगे क्या कि जो आकार का रोटी बनता है ना आटा का, उसी आकार का आप लोई तोड़ेंगे और एक रोटी बना लेंगे। किसी भी शेप का रोटी बना लीजिए वो चलेगा। अब उसमें करना क्या है कि बॉटल का ढक्कन होता है ना, उससे काट के परफेक्ट शेप देना है और आपका golgappa जो है उसका कचौरी तैयार हो जाएगा। तो बहुत ही आसान है, आप उस तरीके से भी जो है गोलगप्पे का कचौरी बना सकते हैं। तो फटाफट से हम यहाँ पे सारे गोलगप्पे की कचौरी को तैयार कर लेते हैं।
तो यहाँ पे हमारी पहली बैच की कचौरियाँ रेडी हो चुकी है। तो चलिए इसे हम फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए कढ़ाई में मैंने पहले से तेल गर्म होने के लिए रखा है। तेल इतना गर्म होना चाहिए ताकि उसमें से धुआँ निकले और उसमें जो है कचौरी अच्छे तरीके से फूल के बाहर आए। तो ये देखिए हमारी जो कचौरी हमने पहले डाला है वो कितने अच्छे तरीके से फूला, बिल्कुल भी फेल नहीं ना हुआ। तो चलिए इसी तरीके से जो है बाकी की जो कचौरियाँ हैं उसे आपको फ्राई करके हम दिखाते हैं। पहले इसे जो है हम निकाल लेते हैं किसी एक बर्तन में। तो इसे निकाल लेते हैं और उसके बाद हम बाकी की जो कचौरियाँ हैं उसे हम डालेंगे। हाँ, आपको मैं अब बताता हूँ कैसे कचौरियाँ डालना है। कचौरी को साइड से डालना है ताकि वो पूरा अंदर तक डूब जाए और इसे जो है फूल के बाहर निकले। तो ये देखिए आप जो कितने परफेक्टली तरीके से हमारी कचौरियाँ जो है फूल रही है। इसी तरीके से जो है आपको रखना है। ध्यान रहे कि कचौरी को जो है तेल के नज़दीक से रखना है ताकि जो तेल है वो ऊपर की तरफ आपके फेस की तरफ उड़ के नहीं आए, क्योंकि फुल फ्लेम है ना, फुल फ्लेम पे जो है तेल काफ़ी उड़ता है। तो इसलिए जो है आपको सावधानी बरतते हुए कचौरियों को तेल में रखना है। ये भी हम डाल देते हैं इसमें। और ये भी देखिए कितने परफेक्टली तरीके से फूल गया कचौरी, फेल नहीं ना हुआ।
तो चलिए इसी तरीके से जो है बाकी कचौरियों को फ्राई करके निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे हमारी जो पहली बैच की कचौरियाँ हैं वो लगभग पूरी तरीके से रेडी हो चुकी है। फाइनली हमारे सारे गोलगप्पे बनके रेडी हो चुके हैं। कितने फूले फूले और क्रिस्पी हैं। वीडियो के शुरुआत में तो मैंने दिखा ही दिया था ना कि कितना कुरकुरा बना है golgappa. अब आपके मन में सवाल होगा, आखिर golgappa फेल क्यों नहीं हुआ? फेल बिल्कुल हुआ है, लेकिन उसकी वीडियो फुटेज तो मैं आपको इस वीडियो में दिखाना भूल ही गया। खैर कोई बात नहीं, इसी तरीके से जो है आप बहुत ही आसान तरीके से गोलगप्पे बना सकते हैं। यहाँ पे हमने chokha डाल के और गोलगप्पे के पानी भी डाल के आपको दिखा रहा हूँ कि कितना लाजवाब बना है। और मेरे मुंह में तो गोलगप्पे के पानी से भी ज़्यादा पानी आ गया है। अब आपके मुंह में कितना पानी आया आप इसका भी अंदाज़ा लगा के देख सकते हैं। चलिए टेस्ट करके देख लीजिए वर्चुअली कि कैसा golgappa बना है। तो कैसी लगी ये गोलगप्पे की recipe मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो को यहाँ तक देख के मेहरबानी किए हैं तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें, ताकि हमारे चैनल को बेहतरीन सपोर्ट मिले आपसे।
और हाँ, अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन ऑल नहीं प्रेस किया है तो ऑल कर लीजिए। मैं आपसे अगले वीडियो में एक नई recipe के साथ ज़रूर आऊँगा।